हेलो दोस्तों, आपने यूट्यूब की सबसे बेहतरीन वीडियो पे क्लिक कर दिया है। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे यूपीएसआई का जो भी पेपर आया दोस्तों, बिल्कुल इजी ये पेपर आ गया, आसान ये पेपर आ गया है। अगर आपने यह वीडियो पूरा देख लिया, 100% आप लोग सिलेक्शन के करीब हो, आपका सिलेक्शन होगा। ठीक है गाइस, जो भी आज की पहले शिफ्ट के सवाल पूछे गए सभी को मैं सोल्व कराने वाला हूँ ट्रिक से। तो गाइस जल्दी से देख लेते हैं, पूरे पेपर के उत्तर जल्दी से ट्रिक से कर लेते हैं। आगे बढ़ लेते, पूरी जानकारी ले लेते हैं। तो दोस्तों अगर आप किसी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, सभी सब्जेक्ट को ट्रिक से पढ़ना चाहते हो, नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को subscribe कर लेंगे, बेल को ऑल कर लेंगे, ताकि सभी नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे हमारे चैनल EXAMTAaz पर। देख लेते गाइस क्या क्या सवाल आज के पहले शिफ्ट में पूछे गए। पहला सवाल दोस्तों आपके सामने है, यह है समस्या अत्यंत अत्यंत कठिन है, इसमें जो अत्यंत है उसे क्या कहा जाएगा? तो दोस्तों इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा क्या, प्रविशेषण, यानी सी ऑप्शन आपका राइट आंसर चला जाएगा। तो फ्रेंड्स आप लोग इस प्रकार ये सवाल करके आ सकते थे। आगे बढ़ लेते हैं, अगला सवाल भी देख लेते हैं। एक सवाल गाइस आपका ये भी पूछा गया, वेदों की रचना किस भाषा में हुई है? तो दोस्तों वेदों की रचना किस भाषा में हुई है? वैदिक संस्कृत में। बी ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। दोस्तों जो भी एनालिसिस हम आपको देंगे 100% रियल एनालिसिस आपको देंगे। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल गाइस आपका ये भी पूछा गया, अज्ञेय में क्या मिलन है? तो इन चारों ऑप्शन में अज्ञेय किसको रिप्रेजेंट करता है? तो राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। तो दोस्तों जो बच्चे डी ऑप्शन मार के आ गए उनके राइट आंसर हो गया। उम्मीद करता हूँ आपने वीडियो को लाइक कर लिया होगा और चैनल को आपने ज्वाइन कर लिया होगा सभी गवर्नमेंट एग्जाम की ट्रिक के लिए। कर देंगे गाइस, बहुत इंपॉर्टेंट चैनल है। देख लेते हैं अगला सवाल क्या पूछ लिया गया। एक सवाल दोस्तों आपका ये भी पूछा गया, हाल ही में विश्व प्रवासी पक्षी दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो दोस्तों किस दिन मनाया गया है? ये मनाया गया 9 अक्टूबर को। ए ऑप्शन आपका राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल फ्रेंड्स आपका ये भी पूछा गया, किस केंद्रीय बल ने लद्दाख में एक पहाड़ को नोरबू वांगडू का नाम दिया है? तो राइट आंसर हो जाएगा ITBP, यानी डी ऑप्शन इस सवाल का करेक्ट आंसर चला जाएगा। तो फ्रेंड्स आप लोग इस प्रकार ये सवाल करके आ सकते थे। आगे बढ़ लेते हैं, अगला सवाल भी देख लेते हैं। एक सवाल ये भी पूछा गया, हाल ही में यूनेस्को के अनुसार भारत के किस राज्य में 2631 स्कूलों में केवल एक शिक्षक है? तो राइट आंसर हो जाएगा तमिलनाडु, यानी बी ऑप्शन आपका राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते गाइस अगला सवाल।
तो दोस्तों एक सवाल आपका ये भी पूछ लिया गया, हाल ही में किस राज्य में राष्ट्रीय व्यापी नदी पशुपालन कार्यक्रम शुरू किया गया? तो दोस्तों इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा क्या? राइट आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश, यानी डी ऑप्शन आपका राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल, केन्स अवार्ड किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो दोस्तों ये दिया जाता है फिल्मों के क्षेत्रों में। राइट आंसर हो जाएगा फिल्म। अगला सवाल देख लेते हैं। उम्मीद करते हैं सभी प्यारे बच्चों ने वीडियो को लाइक कर लिया होगा, क्योंकि दोस्तों मैं आपको रीजनिंग सवालों को ट्रिक से कराने वाला हूं। आप लोग सब्सक्राइब कर लेंगे तब तक, बार बार मैं आपको नहीं बोलूँगा। अगला सवाल देख लेते हैं। एक सवाल ये भी पूछा गया, एशियाई विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है? तो दोस्तों ये है मनीला में, फिलीपींस के मनीला में इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या पूछ लिया गया, इसको भी मैं लॉजिक से बता देता हूँ आपको कैसे आपको करना था। एक सवाल ये पूछा गया, राष्ट्रीय डेंगू दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो दोस्तों ये मनाया जाता है 16 मई को। 16 मई सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल, वायुमंडलीय घटना के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों इसको कहा जाता है मौसम विज्ञान। ठीक है दोस्तों, अगला सवाल देख लेते हैं क्या पूछ लिया गया। एक सवाल ये भी पूछा गया, बेल्जियम ग्रांड प्रिक्स 2021 का खिताब किसने जीता? तो दोस्तों ये जीता मैक्स वेरस्टोपन ने। तो दोस्तों ये सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये पूछा गया, न्यूयॉर्क की पहली महिला गवर्नर कौन बनी? तो दोस्तों इनका नाम है केती होचुल। केती होचुल इस सवाल का करेक्ट आंसर हो जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। तो दोस्तों एक सवाल ये आपका रीजनिंग का पूछा गया, इसका अनुपात ये दिया गया है, इसका अनुपात ये दिया गया है, इसका अनुपात आपसे पूछा है। लॉजिक क्या लगेगा, पहले तीन संख्या को जोड़ लो, जोड़ने के बाद में क्या आएगा 10, और 10 में 3 की गुणा कर दो, तो दोस्तों राइट आंसर आ जाएगा 30। तो फ्रेंड्स आप लोग इस प्रकार ये सवाल करके आ सकते थे, मतलब ये लॉजिक आप लोग यहाँ पर लगाएंगे। पहले तीन संख्या को जोड़ेंगे, जोड़ने के बाद क्या आएगा 7, 7 में 5 की गुणा कर देंगे, तो दोस्तों 35 इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। ठीक है गाइस, लाइक करते रहेंगे और चैनल को आप लोग ज्वाइन करते रहेंगे, बार बार मैं आपको नहीं बोलूँगा। अगला सवाल देख लेते हैं। एक विद्यालय में 70% आपकी लड़कियां हैं, लड़कों की संख्या 510 है, तो स्कूल में कुल कितने विद्यार्थी होंगे? अगर 100% विद्यार्थी स्कूल में है और 70% आपकी लड़कियां हैं, तो लड़के कितने होंगे? 30%। 30% की वैल्यू कितनी दी गई है? 510।
1% की वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ से 17, 0 से 0 कट जाएगी, 3 से 17 बार ये कट जाएगा। तो दोस्तों 100% की वैल्यू हमें निकालनी है, टोटल बच्चे कितने होंगे। 100% की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी आपकी 1700। तो फ्रेंड्स आप लोग इस प्रकार ये सवाल करके आ सकते थे। ठीक है, आगे बढ़ लेते हैं, अगला सवाल भी देख लेते हैं।